तो आज हम बात करेंगे कि रिटार्मेंट प्लैनिंग या फिनेंशल फ्रीडम या आर्थिक स्वतनसत्था क्या होती है तो अगर मैं बहुत साई लोगों से पूछूं कि जब आपने अपना काम करना शुरू किया था उस टाइम अगर मैं एक सरकल बनाऊं जो को मैं दो अनीक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर सकता हूं पहला पार्टे यह रिप्रेजेंट करता है आपकी करेंट इंकम जो आपकी सैलरी या बिजनस। से आरी है और दूसरा पार्ट इंकम करता है आपकी इंवेस्टमेंट剛 j basics ह Muse ओletter ने काम करना चुरू किए हमारी जयादातर एंकम हमारी या बिजनस से आ रही थी और बहुत कम factors ंतोर रिए eve ment ंतोर दो method काह además आप अएसी हम सब ने काम करना शुregon कीए अब हमारे लाइप में सरकल इस ऊरकल और सरकल-फे कहता है कि हर एक आदमी की एक इंकम होती है वो इस इंकम में से कुछ expense करता है जो बच जाता है वो उसकी savings बन जाती है और जब वो savings को investment में convert करता है तो उसको income आनी शुरू हो जाती है तो आपकी income आई आपने expense किया जो बच गया वो आपकी savings थी जब आपने सेविंग्स को इंवेस्टमेंट में कनवर्ट किया तो वापस इंकम में एड होना शुरू हो गया तो आपका गोल एज़ा परसन जिसकी यह सरकल है आपका गोल क्या इसमें आपको कोशिश करनी चाहिए किसी तरीके से मैं अपनी इंकम को तो मैक्सिमाइज करूं एक्स तो मेरा यह जो टोटल इंकम सरकल था यह हमेशा के लिए बदल जाएगा अब यह वाला पोर्शन जो है यह मेरी इंवेस्टमेंट इंकम बन जाएगी और यह बच जाएगी मेरी करेंट इंकम जिस दिन लाइफ की इस स्टेज पर आप पहुंच जाओगे मैं कहूंगा कि आ लेटर क्या है और जिस दिन आपका पैसा आपके लिए इतना काम करे कि आपको पैसे के लिए काम करना ही ना पड़े तो आप रिटायर हो जाते हो अब एक क्वेस्टन है सब्स आप इस लाइफ की स्टेज पर पहुंच गए जब आपको पैसे के लिए काम करने की कोई जरू से अब आप खाली वही काम करोगे जो आपको करने में अच्छा लगता है और लाइफ में आप उन्ही चीजों में ज्यादा सक्सेस पाओगे जो आपको करने में अच्छी लगती है तो question आज की rate में आपके लिए एक और है कि क्या आज की डेट में आप वो ही काम करते हो जो आपको अच्छा लगता है या अभी भी आपको पैसों के लिए काम करना पड़ता है अगर आपको अभी भी पैसों के लिए काम करना पड़ता है तो आपको जल्दी से जल्दी स्टेज पर पहुंचना है अपनी लाइफ के जिससे कि आप व retirement है यही financial freedom है इस से अच्छा तरीका retirement को समझने के लिए कुछ ही नहीं तो आज हमने देखा circle of wealth क्या है और हमने ये भी जाना कि retirement क्या है हमने जाना कि आपको retirement के लिए planning कैसे करनी चाहिए और retirement की stage को हम retirement कब बोलते retirement वो stage है life की जब आपके लिए को पैसे के लिए काम नहीं करना पड़ता है और आप वो कर पाते हैं life में जो आपको करने में अच्छा लगता है Thank you